दोस्तों आपने साप को अपनी स्किन को उतारते हुए देखा होगा जिसे हम केचली उतारना कहते हैं लेकिन क्या आपने सोचा है कि साप अपनी केचली क्यों उतारता है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि साप ऐसा अपनी सुरक्षा के लिए करता है क्योंकि अगर साप की स्किन में कोई बीमारी लग जाती है तो साप अपनी उपरी स्किन को उतार देता है और कहा जाता है कि साप की केचली उतर जाने के बाद उसकी उम्र बढ़ जाती है साथ ही सरीर की लंबाई भी बढ़ जाती है इसलिए एक साप जल्द से जल्द अपनी केचली उतारने के लिए मजबूर हो जाता है केचली उतारने से एक तो साप की सरीर की सफाई हो जाती है और तवचा में फैल रहे बाइरस और इंफेक्शन से मुक्टी मिल जाती है केचली उतारने के 10 दिनों पहले ही सांप सुस्थ हो जाता है और एक सांथ इस्थान पर चला जाता है और खुद को पत्थर और लकडी और काटों में रगड़ रगड़ कर अपनी केचली को उतारता है और मैं तब तक कुछ नहीं खाता जब तो केंचली उतर नहीं जाती सांप एक साल में तीन बार केंचली को उतारता है वैसे क्या आपने सांप की केंचली देखी है हमें कॉमेंट्स में जरूर बताना